नमस्कार मित्रों, मैं HIMANSHU VERMA आप सभी का अपने YouTube channel polytechnic classes में स्वागत करता हूं। मित्रों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं आपको highway engineering पढ़ा रहा हूं। highway engineering के मैंने तीन लेक्चर पहले ही आपको पढ़ा दिए हैं, जिसमें आपका पहला चैप्टर तथा दूसरे चैप्टर का कुछ अंश मैंने आपको पढ़ा दिया था। उसमें जो ज्योमेट्रिक डिजाइन है, ज्योमेट्रिक डिजाइन में बाकी बचा हुआ पोर्शन आज पढ़ाने जा रहा हूँ। कुछ अगर बचेगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके ज़रूर कंटिन्यू करूंगा, चूँकि यह बहुत इंपॉर्टेंट था, बड़ा चैप्टर है, इसलिए मैं इसको थोड़े-थोड़े सेगमेंट में पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, जिससे यह चैप्टर आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। दूसरा एक और बात बता देता हूं मैं आपको, यह चैप्टर आपके सेमेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से और Civil Engineering के नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ज्योमेट्रिक डिजाइन को। ठीक है, तो आज मैं ज्योमेट्रिक डिजाइन में कुछ बात करूंगा आपके रोड स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है, और आपकी उनके रोड की चौड़ाई के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले रोड स्ट्रक्चर, रोड का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर बात हम करते हैं, जब भी हमें रोड बनाना होता है, रोड का कंस्ट्रक्शन करना होता है, तो आप उसको बेस पे एकदम कंस्ट्रक्ट नहीं करिएगा। जब भी मान लीजिए कोई घर है, तो ऐसा नहीं है कि घर है तो घर का जब आप निर्माण करते हैं तो आसपास देखते हैं कहाँ तक बाढ़ आएगी, कहाँ तक पानी आएगा, उसके ऊपर उसकी कुर्सी रखते हैं, है ना, चेयर। तो ये ध्यान रखिएगा कि जब भी आप रोड का निर्माण कर रहे हो तो आपका बाढ़ तल से लगभग 60 सेंटीमीटर एबव होना चाहिए। इस पॉइंट को अपने दिमाग में बसा लीजिए कि रोड का कंस्ट्रक्शन करना है, अगर वहाँ पर पथरीली जगह नहीं है या वहाँ पर बाढ़ जो है अगर आती है और तो आपको वहाँ पर 60 सेंटीमीटर ज़मीन से ऊपर आपको रोड बनानी है। अब कोई ऐसी कंडीशन है जहाँ पर बाढ़ नहीं आती है या पानी ही नहीं बरसता है, अब ये कैसे आपको पता चलेगा? ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से पता चलेगा कि आपका वहाँ पे क्या एटमॉस्फेरिक कंडीशन रही है, है ना। अब जैसे लद्दाख का एरिया है जहाँ पर प्रेसिपिटेशन बहुत नील होता है, या राजस्थान में जैसलमेर का एरिया है वहाँ पर प्रेसिपिटेशन बहुत नील होता है, बाढ़ आने की संभावना ही बहुत कम है। तो ऐसी सिचुएशन में टोपोग्राफी देखकर भी काम करते हैं, बट इन नॉर्मल कंडीशन आप रोड का जब भी निर्माण करिएगा तो वो उस पर 60 सेंटीमीटर से ऊपर आप रोड बनाएंगे बाढ़ तल से, ठीक है। जो रोड का पक्का वाला पोर्शन होता है जिसके जिसमें वाहन चलते हैं, जो मिडिल का पोर्शन होता है उसको बोलते हैं आपका कैरिज वे या पेवमेंट, ठीक है। इसी पोर्शन को आपको पक्का बनाना होता है।
ठीक है, अब बात करते हैं रोड के स्ट्रक्चर की। तो देखिए रोड के स्ट्रक्चर में एक एक मेंबर को बहुत अच्छी तरीके से आप समझ लें। एक एक जब भी आगे मैं आपको कोई मेंबर की बात करूंगा, इन नॉर्मल आपको बोल दूंगा कि चलिए ये इस पे सरफेस पेंटिंग करेंगे फॉर एग्जांपल, तो आपको तुरंत वहाँ पे स्ट्राइक करना चाहिए कि हाँ सरफेस पेंटिंग ये चीज़ होती है, इसमें ये चीज़ यूज होती है। तो सबसे पहले आप फिगर से पूरा समझ लीजिए। देखिए जो मैंने फिगर बनाया है यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन है इसको बोलते हैं ग्राउंड लेवल या जीएल। ठीक है, ये जो सबसे बॉटम का पोर्शन है इसको बोलते हैं सबग्रेड या आधा स्तर, जो ये बिल्कुल नीचे का पोर्शन है जिसपे पूरा पेमेंट होता है। ठीक है, जिसपे पूरा पेमेंट का भार आता है और लास्ट में सॉइल में ट्रांसफर हो जाता है, इसको क्या बोलते हैं, आधा स्तर। ठीक है, इसके बाद जो ये पिंक कलर का मैंने स्टोन डाल रखा है इसको बोलते हैं सोलिंग या आधार कोट। ठीक है, सोलिंग या आधार कोट। जो ऊपर का पोर्शन है ये वाला पोर्शन, इसको बोलते हैं पृष्ठ लेपन या सरफेस पेंटिंग। ठीक है, जो ये वाला बीच का येलो वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं वियरिंग कोट या निर्घर्षण स्तर। वियरिंग कोट या निर्घर्षण कोट या निर्घर्षण स्तर आप कह सकते हैं, जो ये वाला पोर्शन है। तो सबसे पहले जो लोड है वो आपको कहाँ पड़ता है, टॉप पोर्शन पर, मतलब सरफेस पेंटिंग पर। सरफेस पेंटिंग से लोड आता है किस पे, वियरिंग कोट पे। वियरिंग कोट से लोड किस पे आता है, सोलिंग कोट पे। और सोलिंग कोट के बाद आधा स्तर से होता हुआ सॉइल में ट्रांसफर हो जाता है। यहाँ पर जो साइड में ये पक्के पोर्शन के किनारे यह जो हल्की सी जगह बची हुई है इसको बोलते हैं बर्म या शोल्डर। रोड के इस कॉर्नर पे ये जो साइड में जो ढाल दी हुई होती है इसको बोलते हैं स्लोप या ढाल। या ढाल कितने की होती है, दो अनुपात एक की या टू रेशियो वन की। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं सड़क के कंपोनेंट या रोड के घटक। तो देखिए रोड के घटक में क्या है, नींव या सोलिंग बेस, ठीक है, लेयर। तो सोलिंग लेयर, बेस लेयर, ये क्या होती है, वियरिंग और निर्घर्षण स्तर, यह एक कंपोनेंट होता है। पेवमेंट के नीचे मृदा के आधार को सड़क के जिस कुट्टिम पर रखी जाती है वह क्या कहलाता है, आपका आधा स्तर कहलाता है। ठीक है, जो पेवमेंट होता है, जैसा मैंने आपको बताया था, पेवमेंट के नीचे मृदा आधार को जिस सड़क कुट्टिम पर रख, नींव रखी जाती है वह इसका क्या कहलाते हैं, सबग्रेड कहलाते हैं।
जब सबग्रेड की मृदा कम सामर्थ्य वाली होती है और यातायात का प्रभाव अधिक होता है तो तब इस पर अच्छी मृदा 10 से 15 सेंटीमीटर मोटी परत डाली जाती है अथवा कमज़ोर मृदा का स्थायीकरण कर दिया जाता है। इस प्रकार से बनी परत आधा आधार कहलाती है। ठीक है, तो देखिए इसमें बताने का यह प्रयास किया गया है, आप इस फिगर से देखिएगा। देखिए जब भी हम रोड बनाने जाते हैं तो ये आपका सॉइल है, जीएल है, ठीक है। इस जीएल में हमें यह देखना होता है कि हमने यह मिट्टी यहाँ पर पहले से रोड के लिए सेट कर ली, ठीक है। अब ये पोर्शन तो सब ग्रेड का हो गया नीचे का, इस सब ग्रेड की बियरिंग कैपेसिटी देखेंगे कि इसकी बियरिंग कैपेसिटी कैसी है। अगर इसकी बियरिंग कैपेसिटी कम है तो हम क्या करेंगे, जो यहाँ इस पर्टिकुलर ये वाली जो सॉइल है इस सॉइल का स्टेबलाइजेशन करेंगे। अगर आप फिगर में देखना चाहें तो मैं आपको दिखा देता हूं। जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी तो आपको इस सॉइल का स्टेबलाइजेशन करना है, ठीक है। अब स्टेबलाइजेशन कैसे करेंगे, तो आप स्टेबलाइजेशन ऐसे करेंगे कि जब सॉइल में चूने को या तो मिला दें या आप सॉइल में बिटुमिन को मिला दें, जिससे उसकी बियरिंग कैपेसिटी या बंधक क्षमता बढ़ जाए, है ना। तो इस प्रकार से आपका सॉइल का स्टेबलाइजेशन किया जाएगा। जब सॉइल का इस प्रकार से स्टेबलाइजेशन कर देते हैं तो एक नई लेयर का निर्माण हो जाता है जिसकी थिकनेस 10 से 15 सेंटीमीटर रखी जाती है। तो उस नई लेयर को क्या बोलते हैं, आधा आधार या सब बेस। तो सब ग्रेड के नीचे क्या आ जाती है, सब बेस। तो फिर आपका जब ऐसी सिचुएशन आ जाएगी तो क्या हो जाएगा, यहाँ सब बेस हो जाएगा, उसके बाद सब ग्रेड हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद क्या हो जाएगा, वियरिंग हो जाएगा, और उसके ऊपर क्या हो जाएगा, सॉरी सब ग्रेड, सब ग्रेड हो गया, हाँ वियरिंग हो जाएगा, और वियरिंग बाद आ गया सरफेस पेंटिंग, ठीक है। तो इस तरीके से ये लेयर हो जाएंगी। आप यहाँ पर फिर से मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये लेयर आपकी यहाँ हो जाएगी, ये आपकी नई लेयर बढ़ जाएगी, इसको क्या बोलेंगे, 10 से 15 सेंटीमीटर की होगी, तो इसको बोलेंगे सब बेस, ठीक है। ये जहाँ से स्टार्ट होगा इसको क्या बोलेंगे, सब ग्रेड। ये आपकी क्या होगी, पिंक कलर की सोलिंग, और ये आपकी क्या होगी, वियरिंग, और ये आपकी क्या होगी, सरफेस पेंटिंग। तो इस तरीके से आपकी लेयर्स के निर्माण हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप वहाँ की सॉइल की जो स्टेबलाइजेशन में आपकी स्ट्रेंथ ठीक है सॉइल की, तो अगर बियरिंग कैपेसिटी सॉइल की सही है तो वहाँ पर फिर इस लेयर का कोई महत्व नहीं है, नई लेयर बढ़ाई नहीं जाएगी। तो उसमें आपका जो सबग्रेड से ही रोड ऊपर बनना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो इतना आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब आगे बात करते हैं। सोलिंग बेस, इनके बारे में सब कुछ हो चुका है। ठीक है, अब बात करते हैं सोलिंग का निर्माण कैसे होता है, बनाएंगे कैसे। तो देखिए सोलिंग जो है वो पक्की हुई या तो ओवरबर्न्ट ब्रिक का बनाएंगे, मोरम का बनाएंगे, या आप किसका बनाएंगे, बोल्डर का बनाएंगे। ठीक है, इनका सबका बनाने के बाद आप वाटर बाउंड मैकाडम, वाटर बाउंड इसलिए क्योंकि यहाँ पर बिटुमिन नहीं पड़ेगा, आपको पानी डालकर ही कुटाई करनी पड़ेगी। तो वाटर बाउंड मैकाडम से रोलिंग कर, वाटर बाउंड मैकाडम डाल के मतलब पानी का धीरे धीरे छिड़काव करके और रोलर को चलाते रहेंगे, रोल करते रहेंगे। एक चीज़ यहाँ ध्यान रखने वाली ये है कि जब भी आप बोल्डर डालेंगे तो ध्यान रखें बोल्डर का जो बड़ा वाला बेस है वह बॉटम में रखें, मतलब एक एक स्टोन को आप चुनकर रखेंगे। इस चीज़ को पॉइंट में दिमाग में मेंशन रखिएगा कि आपको जब भी स्टोन रखने हैं इस सोलिंग एरिया में, सोलिंग का निर्माण करने के लिए, तो वहाँ पर स्टोन को जो चौड़ा वाला स्टोन का बेस है उसके अनुरूप रखा जाएगा। ठीक है, मतलब जैसे मान लीजिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये एक स्टोन है, ठीक है, एक ये स्टोन है, एक स्टोन ऐसे रखा है फॉर एग्जांपल। तो यहाँ पर ये इसकी या इसकी, इसमें से जो चौड़ाई ज़्यादा होगी उस चौड़ाई के अनुरूप यहाँ पर आप उस स्टोन को रख देंगे। ठीक है, समझ गए। अब बात करते हैं वियरिंग लेयर की। वियरिंग लेयर में क्या करते हैं, यह ट्रैफिक को एक समतल आधार प्रदान करती है, एक, एक प्लेन पोर्शन प्रदान करती है और स्टेबल प्लेस प्रदान करती है, स्टेबल सरफेस प्रदान करती है या स्थिर सतह प्रदान करती है। आधा स्तर पर जो सोलिंग है तो यातायात का भार जो है वो सोलिंग और आधा स्तर पर स्थानांतरित करता है। ठीक है, ठीक है, कौन? निर्घर्षण स्तर या वियरिंग स्तर। क्या होता है, आपने फिगर में देखा ही होगा, जो वियरिंग लेयर है, वियरिंग लेयर क्या करती है, पहले आपका सोलिंग और उसके बाद आधा स्तर पर लोड को क्या करती है, ट्रांसफ़र कर देती है। फिर आधा स्तर से अगर सॉइल का स्टेबलाइजेशन सही है, मिट्टी की स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो सीधे सॉइल में चला जाता है, अगर स्ट्रेंथ कम है तो फिर क्या करते हैं हम, सब बेस भी डालते हैं, है ना, सब ग्रेड के नीचे सब बेस भी डालते हैं। ठीक है, अब इसमें जो खास बात है वह यह है कि वेयरिंग स्तर के लिए 40 एम एम की पत्थर की गिट्टी का प्रयोग किया जाता है। सोलिंग तथा बियरिंग में एक चीज़ होती है जिसका नाम है सक्शन इफेक्ट या चूषण प्रभाव। इससे बचने के लिए हम इसके ऊपर बिटुमिन की लेयर बिछाते हैं या सरफेस पेंटिंग करते हैं। ठीक है, ऐसा क्यों करते हैं, सरफेस पेंटिंग क्यों करते हैं, उसके बारे में बताता हूँ। देखिए क्या होता है, जब हम रोड पर कोई भारी वाहन या कोई ट्रक जो है वो दौड़ाते हैं, चलाते हैं, तो क्या होता है, जो अगर हमने एग्रीगेट डाला है तो उन एग्रीगेट में बिटुमिन तो बॉटम में बैठ जाता है, अगर हमने बिटुमिन ऊपर से लेप नहीं किया है तो, तो उसमें बीच में ऐसा क्या होता है, एक रफ रफ सरफेस बनती है जो बहुत स्मॉल सरफेस होती है, रफ। क्या होता है, जब ट्रक इसके ऊपर खड़ा होता है तो यहाँ पर वैक्यूम बन जाता है और जैसे ही आगे बढ़ता है ये उसको साथ में लेकर बढ़ता है, तो क्या होता है, गिट्टी उखड़ जाती है। इसी को बोलते हैं सक्शन इफेक्ट। ठीक है, इसी को क्या बोला जाता है, सक्शन इफेक्ट। और इस चूषण प्रभाव के कारण गिट्टी उखड़ जाती है और उसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, इसके ऊपर जो चाहे वो आपकी धूल हो, चाहे उसमें से जो सैंड हो वो हम, या फिर एग्रीगेट हो, निकलने के से बचने के लिए हम क्या करते हैं, सरफेस पेंटिंग करते हैं। ठीक है, अब सरफेस पेंटिंग में सिर्फ बिटुमिन नहीं डालते हैं, इसमें एक महीन रोड़ी डाली जाती है जिसको आप बोलते हैं साइड की भाषा में, जब साइड पे बोला जाता है तो उसको बोलते हैं जीरा रोड़ी, ठीक है, या महीन गिट्टी। ठीक है, जिसका साइज कितना होता है, 12 एम एम का होता है और उसको बिटुमिन के साथ मिलाकर डाला जाता है। अब पृष्ठ प्रलेपन में निम्न विशेषताएं होनी चाहिए। क्या विशेषताएं होनी चाहिए? जैसा कि मैंने सबसे पहले आपको बताया कि जो सरफेस पेंटिंग हम करेंगे, जब भी बिटुमिन होता है उसमें अगर पानी पड़ जाए तो बिटुमिन की स्ट्रेंथ बहुत जल्दी वीक होने लगती है, वह एग्रीगेट की बाइंडिंग प्रॉपर्टी को, बाइंडनेस को ख़त्म कर देता है। तो हम जब भी क्या करेंगे, सरफेस पेंटिंग जब भी करेंगे तो ध्यान यह रखेंगे कि जो, जो लेयर है वह पूरी तरीके से इम्परमेबल बन जाए या अप्रवेश्य बन जाए। ठीक है, और वर्षा का जल सबग्रेड में ना घुसे। ठीक है, दूसरा जो सक्शन इफेक्ट है उसके कारण एग्रीगेट उखड़ना नहीं चाहिए। ठीक है, जब ऐसी सिचुएशन होगी तो मेंटेनेंस क्या होगा, न्यूनतम होगा। ठीक है, फिसलन कम होगी, इतना पृष्ठ प्रलेपन ना कर दीजिए कि फ्रिक्शन बहुत कम हो जाए और गाड़ियां फिसलने लगें, तो यह भी ध्यान रखना है। धूल भी ना जमे, यह भी ध्यान रखना है, और इकोनॉमिक हो, है ना। फिर दूसरा क्या, कभी हम जब बिटुमिन में बहुत ज़्यादा बिटुमिन कर देते हैं तो ब्लैक पे जब लाइट का हमारा रिफ्लेक्शन होता है तो वो एकदम चमक के साथ वो चौंध पैदा करती है या ग्लेयर पैदा करती है, तो ऐसी सिचुएशन उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। और रात में इसकी पहचान हो सके कि रास्ता हमें ऐसा ना हो कि दिखाई ना दे, है ना, इस तरीके की सिचुएशंस नहीं बननी चाहिए। तो मेनली जो इफ़ेक्ट की बात हम करेंगे, आप लोगों को पेपर में चार पांच इफेक्ट लिखने को आता है, आप जो है फर्स्ट टू फिफ्थ या फोर्थ तक सिक्स तक आप लिख दीजिए, जो आपको अच्छे पॉइंट लगे उनको आप पेपर में याद रहें, उनको आप लिख सकते हैं पाँच छः पॉइंट, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं फॉर्मेशन बिर्थ की, निर्माण चौड़ाई की। तो देखिए निर्माण चौड़ाई क्या होती है। देखिए जो रोड होती है हमारी वो आपके दो पार्ट में होती है। एक आपने देखा होगा जब पहाड़ों में रोड बनती है तो रोड को काट, पहाड़ को काट के रोड बनाई जाती है, तो उसको बोलते हैं रोड इन कटिंग, ठीक है। अब जब हमें एक मैदानी क्षेत्रों में जैसे मैंने बताया साठ सेंटीमीटर ऊपर रखेंगे तो मिट्टी का तो पटान करेंगे, तो उसको क्या बोलते हैं, रोड इन फिलिंग। तो फॉर्मेशन बिर्थ क्या होती है, जो रोड के ऊपर पेवमेंट डाला जाता है, ठीक है, वह क्या होता है, वह क्या कहलाता है पूरा वो पेवमेंट, वह क्या कहलाता है पूरा आपका फॉर्मेशन बिर्थ कहलाता है। लेकिन फॉर्मेशन बिर्थ में थोड़ा सा एक चीज और इंसर्ट होती है जिसको क्या बोलते हैं, बर्म या शोल्डर, ठीक है। तो यह ध्यान रखिएगा, जो आपका पक्का वाला पोर्शन है यह है पेवमेंट, लेकिन जब हम फॉर्मेशन बिर्थ की बात करेंगे तो उसके साथ आपके स्कंध जरूर जुड़ जाते हैं या शोल्डर जरूर जुड़ जाते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि शोल्डर के साथ बनाया हुआ पेवमेंट हमारा क्या कहलाता है, फॉर्मेशन बिर्थ कहलाता है, ठीक है। चलिए अब दिखाता हूं मैं आपको फिगर। इसमें रोड इन कटिंग की अभी मैंने बात की थी, तो रोड इन कटिंग में सड़क आपका देखते हैं। तो देखिए जब हमें रोड काटनी होती है तो हम ये ध्यान रखते हैं कि कहीं ऊपर से ऐसा ना हो कि यहाँ से सॉइल नीचे आ जाए, है ना, कटान में। तो इसके ऊपर हमें सॉइल का बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट करके साइड में सपोर्ट लगाते हैं, जिससे इधर का पानी या अन्य मटेरियल नीचे आके ना गिरे, जिससे यात्रियों को कोई नुकसान हो या व्हीकल्स को कोई नुकसान हो। तो इसके लिए एक स्ट्रक्चर ऊपर बना देते हैं। इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्पॉइल बैंक या अतिरिक्त मृदा बंद, जिससे बाहर का मलबा है या आपका जो है पानी है या आपका वहाँ पर बाहर से कोई सॉइल का पोर्शन है टूटकर नीचे ना गिरे, तो इसको बोलते हैं स्पॉइल बैंक। ध्यान रखिएगा, स्पॉइल बैंक जब भी हम बनाएंगे तो एकदम किनारे पे आके नहीं बनाएंगे, पता चला स्पॉइल बैंक का ही मटेरियल नीचे आके गिरने लगे, तो हम क्या करेंगे, थोड़ी सी जगह छोड़ के फिर स्पॉइल बैंक बनाएंगे, स्पॉइल बैंक का निर्माण करेंगे।
ठीक है। अब इसमें फॉर्मेशन विड्थ मैंने दिखाने की कोशिश की है। देखिए ये पूरी क्या है आपकी, यहाँ से यहाँ तक ये, ये ये आपकी फॉर्मेशन विड्थ है या निर्माण चौड़ाई है, है ना। यहाँ पर बहुत छोटा सा ये आपको दिखाई देगा, ये जो मैं निशान लगा रहा हूँ ये क्या है आपका स्कंद है या आपके शोल्डर है। और यह जो टॉप का पोर्शन है ये क्या है, ये, ये आपकी कैरेज वे है, है ना, जिस पे वाहन चलते हैं, या आप इसको ऐसे भाषा में कह सकते हैं पक्का पोर्शन कह सकते हैं, या आप इसको इंग्लिश में मेटल्ड पोर्शन कह सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं जो अब रोड इन फिलिंग की। तो रोड इन फिलिंग की बात करते हैं। देखिए फॉर्मेशन विड्थ में जब रोड इन फिलिंग की बात आएगी तो वहाँ भी यही पोर्शन होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये मैंने फिगर और बना रखे हैं आपको, जिससे चीज़ें जल्दी क्लियर हो जाएं। तो रोड इन फिलिंग ये देखिए यहाँ पर सारा मिट्टी ये क्या क्या किया गया है, फिल किया गया है। ठीक है, अब यहीं पर यहाँ पर क्या किया गया है, मिट्टी कट किया गया है, नीचे को रोड निकाला गया है। तो आपको दोनों में इस जो इस फिगर से दोनों चीज़ें स्पष्ट हो रही हैं कि रोड इन फिलिंग क्या होती है और रोड इन कटिंग क्या होती है, है ना। आगे जाएंगे तो जंगल में और ज़्यादा रोड कहीं पर कट करनी पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट आपका रोड इन फिलिंग का कुछ और पोर्शन है, फिगर पहले मैं समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए रोड इन फिलिंग है, यह आपकी ड्रेन है, ये आपका बर्म बहुत स्पष्ट दिखाई दे रहा है, ये आपका कैरेज वे है, कैरेज वे को हिंदी में बोलते हैं यानपथ, यह बर्म और स्कंद है, ये आपका स्लोप है दो रेशियो एक का, और ये आपका ड्रेन है। यहाँ पर ये फॉर्मेशन विड्थ है, जैसा मैंने आपको पहले ही स्पष्ट कर दिया। ये आपका कैरेज वे है, ये तो पूरा पोर्शन ये आपका पेवमेंट है, और ये पूरा ये क्या है पूरा आपका, जो पूरी की बात करेंगे तो है आपका फॉर्मेशन विड्थ। तो कंफ्यूज नहीं होइएगा फॉर्मेशन विड्थ में, फॉर्मेशन विड्थ में आपके शोल्डर सम्मिलित होते हैं, जबकि कैरेज वे में सिर्फ शोल्डर छोड़ दिया जाता है, सिर्फ मेटल पोर्शन की बात होती है। ठीक है, या पक्के पोर्शन की बात होती है। क्लियर। चलिए अब आगे देखते हैं। अकॉर्डिंग टू इंडियन रूल जो है फॉर्मेशन विड्थ का एक टेबल है, जिसमें आपका national highway, state highway, major district road, minor district road और विलेज रोड में आपका बताया गया है कि मिनिमम जो है फॉर्मेशन विड्थ कितनी होनी चाहिए। तो उसमें क्या है आपको दिखाया गया है ये कि मैदानी क्षेत्रों के लिए फॉर्मेशन विड्थ का अलग क्राइटेरिया है और पहाड़ी क्षेत्रों के लिए अलग क्राइटेरिया है। इसी तरीके से जो आपका शोल्डर है, शोल्डर का भी अलग महत्व है, मैदानी का भी और पहाड़ी क्षेत्रों का भी, ठीक है। तो सबसे पहले एक एक पॉइंट पर डिस्कस करेंगे, एक एक चीज़ को समझेंगे। राष्ट्र नेशनल हाईवे आपका मैदानी क्षेत्र 12 मीटर, न्यूनतम चौड़ाई पहाड़ी क्षेत्र में 8.8, स्कंद की 2.5 है ना, स्कंद दो हो गए तो यहाँ पर 2.5, 2.5, ठीक है। साइड साइड में दो स्कंद होते हैं। स्टेट हाईवे 12, पहाड़ी में 6.25, यहाँ पर 2.5। मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड 9, 4.75, 2.62। उसके बाद माइनर डिस्ट्रिक्ट रोड, इसमें सिंगल लेन का और डबल लेन का कॉन्सेप्ट अलग-अलग है। सिंगल लेन का, डबल लेन का आएगा तो 9.0 है ना, और सॉरी डबल लेन का आएगा तो 9.0, सिंगल लेन का आएगा तो आपका 7.5, ठीक है। उसी तरीके से पहाड़ी क्षेत्र में 4.75 और स्कंद की चौड़ाई 1.87, ठीक है। विलेज रोड में 7.5, पहाड़ी क्षेत्र में 4 और यहाँ पर 1.5। विलेज रोड में अगर आप स्कंद की चौड़ाई अकॉर्डिंग टू रूल बनाते हैं, लेकिन इन नॉर्मल कंडीशन आपने गांव में देखा होगा स्कंद उसका नहीं बनाया जाता है, है ना, स्कंद को छोड़ देते हैं। फिर भी जो आपने देखा होगा एक खड़ी ईंट लगाते हैं, है ना, जिसको कर्व बोलते हैं, मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था। उसके बाद भी कुछ कच्चा पोर्शन छोड़ा जाता है तो उसको शोल्डर में ही कंसीडर कर लिया जाता है, ठीक है। तो इस टेबल को आप लोग याद रखिएगा, मैंने पहले ही बता दिया, जब भी भराव होगा सामान्य बाढ़ तल से 60 सेंटीमीटर ऊपर रखा जाएगा जो आपका फॉर्मेशन लेवल होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं विड्थ ऑफ पेवमेंट और कैरिज वे। तो देखिए विड्थ ऑफ पेवमेंट और कैरिज वे की बात करते हैं, क्या होता है। तो ये निर्माण जो तल होता है, फॉर्मेशन जो लेवल होता है, उसके मिडिल का जो पोर्शन होता है जिसको हम पक्का बनाते हैं, इसी को बोला जाता है आपका यान पथ, और इसी को बोलते हैं पेवमेंट, इसी को बोलते हैं कैरिज वे, और जो इसकी चौड़ाई होती है उसको बोलते हैं विड्थ ऑफ पेवमेंट और carriage width of carriage way, ठीक है। यहाँ पक्का बनाया जाता है और बाकी पोर्शन जो है वो आपका कच्चा बनाया जाता है, ठीक है। जो कच्ची पट्टी लास्ट में बच जाती है, जैसा मैंने पहले आपको बताया था, उसे क्या बोलते हैं, शोल्डर या स्कंद बोलते हैं। फॉर्मेशन विड्थ में शोल्डर को सम्मिलित किया जाता है, जबकि कैरेज वे की अगर बात करेंगे या पेवमेंट की बात करेंगे तो शोल्डर की बात नहीं करेंगे, ठीक है। अब पेवमेंट की चौड़ाई किस पर निर्भर करती है, एक एक पॉइंट से समझते हैं। तो यातायात की डेंसिटी पर, यातायात की सघनता पर, जितना ज़्यादा ट्रैफिक होगा उतना पेवमेंट हमारा क्या होगा, चौड़ा होगा। उसके बाद यातायात की किस्म पर, किस्म का मतलब कितने टाइप का आपका ट्रैफिक है। अगर भाई मान लीजिए आपका सिर्फ ट्रक ट्रक ही जाने हैं, तो एक लिमिटेड चौड़ाई होगी। अगर वहाँ पर ट्रक भी जाने हैं, बैलगाड़ी भी जानी है, साइकिल भी जानी है, ऑटो रिक्शा भी जाना है, कार भी जानी है, मतलब डिफरेंट व्हीकल हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ व्हीकल हैं, तो रोड की चौड़ाई फिर उसी हिसाब से बढ़ जाएगी, क्योंकि फिर उसमें क्रॉसिंग्स की चीज़ें बढ़ जाती हैं। और एक चीज़ होती है कि सबकी स्पीड अलग-अलग हो जाती है, ठीक है, तो इसीलिए रोड की वहाँ पर चौड़ाई बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि अगर लेन की बात करेंगे, स्पीड की बात करेंगे, अगर स्पीड किसी की डिफरेंट है, जैसा मैंने बताया अभी डिफरेंट व्हीकल होगा तो स्पीड भी डिफरेंट होगी और आपका जो व्हीकल का जो चौड़ाई होगा वो भी अलग-अलग होगा सबका, ठीक है, तो वहाँ पर दिक्कत होती है, ठीक है। अगर वाहन का चौड़ाई अधिकतम है तो आपको जो विड्थ है वो आपकी क्या रखनी पड़ेगी, ज़्यादा रखनी पड़ेगी। किसकी विड्थ ज़्यादा रखनी पड़ेगी, कैरेज वे की, ठीक है। उसके बाद करते हैं कि वाहन के पहिए सड़क के पक्के भाग पर ही रहने चाहिए, ठीक है। और एक चीज़, जब भी हमें, ए, आपको क्रॉसिंग करनी है तो उसके लिए स्पेस मेंटेन होना चाहिए। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए भारतीय सड़कों के लिए एक लिमिटेशन डिसाइड की गई है, एक लिमिटिंग वैल्यू दी गई है, उसको आपको याद रखना है। क्या वैल्यू है आपकी? लेंथ जो रहेगी व्हीकल की वो कितनी रहेगी, 12 मीटर। व्हीकल की चौड़ाई कितनी रहेगी, 2.5 मीटर, ठीक है। और व्हीकल की ऊंचाई कितनी रहेगी, 4.2 मीटर। लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी आती हैं जिस सिचुएशन में व्हीकल की जो ऊंचाई है वो बढ़ानी पड़ती है। कब बढ़ानी पड़ती है? अगर हमारा डबल डेकर है तो व्हीकल की चौड़ाई हमारी क्या करनी पड़ती है, बढ़ानी पड़ती है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप पॉइंट में रखेंगे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं जब सड़क जो है वो आपकी स्मूथ होती है, एकदम समतल सतह होती है, तो सड़क पर घर्षण कम होता है और वाहन बहुत तेज़ी से चलते हैं, ठीक है। और ठीक है, तो जो कंक्रीट की सड़क है वह अच्छी मानी जाती है उस कंडीशन में। लेकिन जब सड़क रफ होती है तो वाहन फिसलने लगते हैं और सड़क की क्षमता क्या होती है, घट जाती है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखा जाता है। अब बात करते हैं पेवमेंट की चौड़ाई। पेवमेंट की चौड़ाई 3.8 मीटर रखी जाती है सिंगल लेन के लिए, बहु लेन के लिए आपकी रखी जाती है 3 मीटर और दो लेन की सड़कों के लिए 7 मीटर। जैसे मैंने वहाँ पर आपको पेवमेंट की चौड़ाई पेवमेंट के टेबल में आपको बता दी थी, यहाँ पर इसको डिटेल में बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपके यहाँ पे फिगर बना रखे हैं जिससे आप अच्छे से समझ सकते हैं।
तो यहाँ पर जो आपका बर्म है वो कितना है, zero point six eight, two point four four metre, ये क्या है, व्हीकल का चौड़ाई है, ठीक है। ये है आपका सिंगल लेन के लिए, और 3.8 मीटर ये क्या है, पूरा पेवमेंट है, ठीक है। यहाँ पर 1.06 ये क्या है, मेरिडियन है, बीच का पोर्शन है, मध्य भाग है, जिसको हम, जिसमें हम ग्रेड सेपरेटर लगा सकते हैं या आपका डिवाइडर लगा सकते हैं, जिसको बोलते हैं मीडियन ट्रैफिक सेपरेटर, ठीक है, जो कि आप अपने अनुरूप लगा सकते हैं सेपरेटर। जैसे रोड की चौड़ाई हो, आपके पास स्पेस कितना उपलब्ध है उस हिसाब से इसकी चौड़ाई बढ़ा दी जाती है। तो यहाँ पर जो डबल लेन है उसका जो पेवमेंट का साइज होगा, जो चौड़ाई होगी वह 7 मीटर की होगी, व्हीकल की चौड़ाई सब में कॉमन रहेगी, जो बर्म है उसमें 0.53 मीटर का रहेगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा और इनके जो फिगर हैं वो आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो 0.53 मीटर इसका क्या रहेगा, बर्म का चौड़ाई रहेगा, 2.44 व्हीकल का चौड़ाई रहेगा, जो दोनों व्हीकल के बीच में स्पेस कितना रहेगा 1.06 का, और 0.53 ये क्या रहेगा आपका, ये बर्म रहेगा, ठीक है। और पूरा जो पेवमेंट है वो कितना रहेगा, 7.0 मीटर का। तो इस चीज़ को, इस फिगर को आप अपने माइंड में मेकअप कर लीजिएगा, मेमोराइज कर लीजिएगा, या फिगर पेपर में बनाने को आते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं सड़क कुट्टिम पेवमेंट की मोटाई के बारे में। तो देखिए जो पेवमेंट थिकनेस होती है वो किस पे निर्भर करती है, तो सबसे पहले निर्भर करे कि जो आपका यातायात है, जो आपका व्हीकल है, उस पर कितना भार है। उसके बाद आपकी जो सॉइल है उसकी कितनी कैपेसिटी है, फिर एटमॉस्फेरिक इफेक्ट कितना है। अगर वर्षा होगी तो इसका मतलब है सॉइल में सेचुरेट करेगी, वर्षा होगी तो सॉइल जो है उसकी बेयरिंग कैपेसिटी कम होगी, क्योंकि सॉइल जो वाटर है वो सॉइल में लुब्रिकेंट का काम करता है और सॉइल की बेयरिंग कैपेसिटी को कम कर देता है। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो सॉइल का बेयरिंग कैपेसिटी बढ़ेगा, है ना। और आयु पे निर्भर करता है कि रोड अगर आपको ज़्यादा दिन तक बनानी है तो पेमेंट ज़्यादा आपको चौड़ा, ऊंचाई चौड़ाई रखनी पड़ेगी या उसकी मोटाई रखनी पड़ेगी, है ना। और अगर आपको कम एज के लिए आपको रोड चाहिए तो आपको मोटाई आप कम रख सकते हैं, ठीक है। तो उसकी एज पर भी निर्भर करेगा, ठीक है। अब बात करते हैं सड़क पेमेंट दो प्रकार का होता है। पहला पेमेंट होता है आपका फ्लेक्सिबल पेमेंट और दूसरा होता है आपका रिजिड पेमेंट, ठीक है।
मैंने यहाँ पर फ्लेक्सिबल पेमेंट और रिजिड पेमेंट दोनों के फिगर बना रखे हैं। रिजिड पेमेंट किसका होता है? कंक्रीट का होता है, जिसमें कंक्रीट पेमेंट आपको उसके जो टॉप सरफेस होती है वह कंक्रीट की बनाई जाती है। रिजिड पेमेंट में नीचे base course, sub base course, sub grade course, ठीक है। इस तरीके से रिजिड पेमेंट का निर्माण किया जाता है। यहाँ पर आपका ट्रैफिक चलता है, ठीक है। रिजिड पेमेंट की एज ज़्यादा होती है, यह पानी से ज़्यादातर ख़राब नहीं होता है, ठीक है। और जो आपका फ्लेक्सिबल पेमेंट है वह चूँकि बिटुमिन का बना हुआ होता है और उस पर पानी पड़ने से वह थोड़ा सा इरोड होने लगता है, ख़राब होने लगता है, तो यह भी आप इस पॉइंट को भी ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं फ्लेक्सिबल पेमेंट की। फ्लेक्सिबल पेमेंट में आपका surface course, base course, sub base course. Flexible pavement में जो टॉप सरफेस होती है या बिटुमिन की होती है, ठीक है। बिटुमिन की, बिटुमिन में एक दिक्कत होती है कि आप इसके टॉप पोर्शन पर जब भी इसके वाटर पड़ता है तो ये इसकी सरफेस जो है वो इरोड होने लगती है, ठीक है। लेकिन फिर भी हर किसी का अपना अपना महत्व है और हर दोनों चीज़ों का यूज किया जाता है, ठीक, चाहे वो फ्लेक्सिबल पेमेंट हो और चाहे वो आपका रिजिड पेमेंट हो। मैंने दोनों फिगर से आपको दोनों में डिफरेंस बता दिया। एक डिफरेंस और मैं आपको दिखा देता हूँ जिसको आप अच्छे से समझ सकें। देखिए, रिजिड पेमेंट ये है जहाँ पर कंक्रीट का रोड पड़ा हुआ है, फ्लेक्सिबल पेमेंट ये है जहाँ पर आपका बिटुमिन का रोड पड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ गए होंगे। यहाँ पर बिटुमिन जो कंक्रीट की रोड है वह रिजिड पेमेंट के अंतर्गत आती है, बिटुमिन की रोड है वह आपकी फ्लेक्सिबल पेमेंट के अंतर्गत आती है। इस चीज़ को आप अच्छे से समझ लीजिए, है ना। यहाँ पर लिखा हुआ है एस्फाल्ट टॉपिंग, टॉपिंग मतलब एस्फाल्ट का उसका टॉप है और यहाँ पर कंक्रीट का टॉप है, है ना। जो उसका आपका जो सरफेस पेंटिंग करते हैं, जो आपकी सरफेस पेंटिंग वाली लेयर है वह यहाँ पर एस्फाल्ट की होती है और यहाँ पर वो कंक्रीट की होती है लेयर, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस आप समझ गए होंगे, दोनों के एग्जाम्पल भी समझ गए होंगे। अब बात करते हैं, अगर ग्रेवल, वाटर बाउंड मैकाडम और लचीले पेमेंट वाली जो सीमेंट कंक्रीट की पट्टियों की सड़क है तो वह क्या कहलाएगी? दृढ़ पेमेंट कहलाएगी, या आपका कंक्रीट पेमेंट कहलाएगी, या आपका रिजिड पेमेंट कहलाएगी, ठीक है। एक चीज़ और है, जो रिजिड पेमेंट होता है यह स्लैब की तरह वर्क करता है, ठीक है, स्लैब की तरह वर्क करता है और इसकी फ्लेक्सरल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, ठीक है, इसकी फ्लेक्सरल स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। और एक चीज़, पानी से यह ख़राब कम होती है, ठीक है।
एक और चीज़ है, इसको स्लैब की तरह ढाला जाता है, तो अगर नीचे सॉइल कभी भी इधर उधर डिस्टर्ब हो गई है थोड़ी बहुत, तो वह बैठती नहीं है, है ना, वह स्लैब की तरह रहती है तो उसको कवर किए हुए रहती है। तो इस चीज़ को भी आप मेंशन कर लीजिएगा। जबकि फ्लेक्सिबल पेवमेंट जो है वो अपने ऊपर जितना भी लोड आता है वह सीधे क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट लेयर से होता हुआ, आपके डिफरेंट डिफरेंट परतों से होता हुआ नीचे को ट्रांसफ़र कर देता है और सब ग्रेड से वो पहुंच जाता है लोड सॉइल में। ठीक है, बिटुमिन डाला जाता है और बिटुमिन धीरे धीरे नीचे को लोड ट्रांसफ़र कर देता है। अब एक और बात करते हैं, जो फ्लेक्सिबल और रिजिड पेवमेंट हैं, इन पेवमेंट में थिकनेस निकालने के लिए सीबीआर मेथड का यूज किया जाता है, क्योंकि सीबीआर मेथड से हमें ये पता चलता है कि हमारा सॉइल का बियरिंग कैपेसिटी कैसा है। बट इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो होता है कि आपका व्हीकल कितना निकल रहा है और कितने लोड का है, इस चीज़ को ज़रूर आपको ध्यान रखिए और सॉइल का बेयरिंग कैपेसिटी के हिसाब से आप पेवमेंट का थिकनेस बनाइए। ठीक है, इसका एक न्यूमेरिकल फार्मूला भी है, तो पहले मैं आपको टेबल से देखना बताता हूँ कैसे आप देखेंगे, कैसे पता करेंगे, और आप लोग घर पे अपनी प्रैक्टिस कीजिएगा। मैंने जो फिगर दे रखा है उससे भी कर सकते हैं और अपनी बुक से भी कर सकते हैं अगर आपके पास उपलब्ध हो। जिन बच्चों ने बुक्स अभी नहीं ली हैं कोरोना काल के समय में, तो मेरे अगर आपके पास नोट्स हैं तो आपको बुक लेने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं सीबीआर रेशियो। इसमें देखिए क्या है कि अलग-अलग टाइप के कर्व दिए हुए हैं। 15 वाहन प्रतिदिन के कर्व हैं, 45 वाहन प्रतिदिन का कर्व है, 150 वाहन प्रतिदिन का कर्व है, 450 वाहन प्रतिदिन का कर्व है, 1500 वाहन प्रतिदिन का कर्व बना हुआ है। ठीक है, तो अलग ए बी सी करके ए बी सी डी ई है ना, ये अलग-अलग कर्व दिए हुए हैं जिनमें वाहनों की संख्या आपके यहाँ लिखी हुई है और जो लोडिंग है वो 3 टन से ज़्यादा है। ठीक है, तो ये चीज़ आपके दिमाग में सेट हो जानी चाहिए। यहाँ पर सी बी आर की वैल्यू दे रखी है परसेंटेज में, और यहाँ पर क्या है, पेवमेंट की थिकनेस दे रखी है टॉप से नीचे बढ़ते हुए क्रम में। ठीक है, तो इस तरीके से मान लीजिए हमें कोई बोले कि आप पैंतालीस वाहन पर डे के लिए निकालिए, तो हमें बी वाला कर्व देखना है और उसमें उसने सी बी आर वैल्यू हमें पहले से दे रखी होगी। उसने सी बी आर वैल्यू में दे रखा होगा कि आपका 15 वाहन है या 10 वाहन है या 5 वाहन है, उनके लिए सी बी आर वैल्यू आपको दे रखी होगी और पेवमेंट थिकनेस को बता रखा होगा। ठीक है, चलिए इससे रिलेटेड एक चीज़ मेन पॉइंट पढ़ते हैं कि अगर सड़क का बेस कभी भी 30 सेंटीमीटर अधिक नहीं रखा जाता है। और जब अगर ये मोटाई 30 सेंटीमीटर से ज़्यादा आती है तो हमें क्या करना पड़ता है, सब बेस जानना पड़ता है, सॉइल का स्टेबलाइजेशन करना पड़ता है, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था। तो इसको आईआरसी भी यही कहता है, जैसा कि पहले मैंने पॉइंट बता दिया, लेकिन इस पॉइंट को अपने दिमाग में रखिएगा कि 30 सेंटीमीटर से किसी भी कंडीशन में जो मोटाई है वह बेस की ज़्यादा नहीं, नहीं रखेंगे। ऐसी कंडीशन में सब ग्रेड और सब बेस आपके डालने चाहिए, ठीक है, और सॉइल का स्टेबलाइजेशन करना पड़ेगा, ठीक है। आइए इस पर न्यूमेरिकल करते हैं एक। तो एक रोड है, ठीक है, जिस पे 150 वाहन प्रतिदिन निकलते हैं। यदि आधा स्थल सीबीआर का मान कितना है, 9% है, तो पेवमेंट की मोटाई निर्धारित कीजिए, है ना। जो नीचे की जो सॉइल है, जो सबग्रेड है, वहाँ पर जब हमने सीबीआर वैल्यू चेक किया है ना, तो उसमें कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो जब चेक किया तो वहाँ पर कितना आया, 9% आया। तो 150 वक्र के लिए 9% पे हम कैसे देखेंगे, आइए मैं दिखाता हूँ। तो आप इस ग्राफ पे जाइएगा, इस ग्राफ से 150 के लिए है तो सी वाला वक्र ध्यान दीजिएगा। अब उन्होंने 9% बोला है तो ये 9% है, 9% वाली लाइन आप नीचे खींचिए और लेके चले आइए। तो जब यहाँ आपका मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए, ये जब 9% वाली पे आप जाएंगे यहाँ से, तो आपको यहाँ कहीं 9% ये आपका यहाँ कहीं टिक होगा, ठीक है, ये आपका यहाँ पर, ठीक है। तो जो ये मैंने पॉइंट दिखा रखा है आपका, इस जगह पर जब टिक होगा तो एक कम है ये इस पर्टिकुलर वैल्यू से, ठीक है। तो इस पोर्शन पर जब एक कम है तो इसकी थिकनेस कितनी आ जाएगी आपका, इसकी थिकनेस 24 सेंटीमीटर आ जाएगी, क्योंकि वहाँ पर 30 और 40 के बीच में, 30 और आपका 20 के बीच में स्पेस बना हुआ है, तो 20, 25 और 25 से हल्का सा कम है तो आपका वो वैल्यू कितनी हो जाएगी, 24। आप लोग इसकी घर पे प्रैक्टिस कीजिएगा और घर पे प्रैक्टिस करके आप समझ जाएंगे, ठीक है। देखिए ये यहाँ पर है हमारा सी, सी है, ये टेबल सी है और ये आपका 9 है, यहाँ पर ये 9 है, और इस 9 से अगर आप ऐसे करेंगे तो ये कहीं यहीं 25 के बराबर में लाई करता है, क्योंकि बिल्कुल लाइन पे कट नहीं करता है, थोड़ा सा ऊपर है, तो इसलिए इसको हम क्या मानेंगे, 24, ठीक है।
उम्मीद है आपको यह न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। तो इस तरीके से आप सीबीआर से पेवमेंट की थिकनेस फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका एक फार्मूला भी है जिसको आप फार्मूले से भी निकाल सकते हैं। फार्मूला है D equal to twenty three W upon seventy P plus point seven T square point eight four T. ठीक है, तो इसके लिए आप रोड स्ट्रक्चर में जो थिकनेस है वह फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर D जो है वह सड़क की मोटाई है, W क्या है, अधिकतम स्थैतिक पहिया है जिसमें 50% इम्पैक्ट के साथ बाईस सौ अड़सठ के जी लोड है। ठीक है, T क्या है, सड़क के कांटेक्ट में जो व्हील है वह है और इसका जो कांटेक्ट माना गया है वो कितना माना गया है, मिनिमम 12 सेंटीमीटर। और P क्या है, जो मृदा है उसकी सेफ बियरिंग कैपेसिटी है, है ना, केजी पर सेंटीमीटर में। ठीक है, तो इस तरीके से आप न्यूमेरिकल वैल्यू से भी निकाल सकते हैं और न्यूमेरिकल वैल्यू से भी पेवमेंट की थिकनेस या उसकी गहराई निकाल सकते हैं और आपका जो टेबल है सीबीआर का उसके अनुरूप भी आप फाइंड कर सकते हैं। क्योंकि सीबीआर से जैसा कि मुझे लगता है सीबीआर से निकालना बहुत इजी है, प्रैक्टिकली ये पॉसिबल भी है। न्यूमेरिकल वैल्यू में आ, कुछ कभी-कभी मिस्टेक्स हो जाती हैं क्योंकि अलग-अलग सॉइल है तो उसमें समझ में नहीं आता है, तो आप सीबीआर का ही प्रेफर करिए जो आपका, जिससे पेवमेंट का थिकनेस आपको पता लग जाए। ठीक है, आपके सिलेबस में हो सकता है सीबीआर पे न्यूमेरिकल ना आए, चूँकि, लेकिन चूंकि किताब में दे रखा था इसलिए बताना मेरा फ़र्ज बनता है कि आपको मैं उसके बारे में समझा सकूं, जिससे सभी लोग आप अच्छे से पढ़ सकें। बहुत सारे संस्थानों में ऐसा होता है कि ये जो ग्राफ वाले होते हैं diploma के लिए छोड़ दिए जाते हैं, परंतु ऐसा नहीं करना चाहिए। बच्चे को हर एक पॉइंट पर आपको उस पर डिस्कशन करना चाहिए और हर एक पॉइंट के बारे में बताना चाहिए। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आज के प्रश्नों की। तो आपके जो आज के प्रश्न बनते हैं वह हैं निर्माण तल चौड़ाई फॉर्मेशन विड्थ पर सचित्र, मतलब विद फिगर आपको उसके बारे में लिखना है, प्रकाश डालना है। ठीक है, रोड स्ट्रक्चर का विथ फिगर एक्सप्लेनेशन करना है, रोड पेवमेंट क्या होता है, सड़क कुट्टिम क्या होता है और इसकी आपको व्याख्या करनी है। ठीक है, इसके टाइप के साथ में। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर इसको इंग्लिश में बता दीजिए, तो मैंने पहले से ही जब भी मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ तो उसको इंग्लिश में ही बताता हूँ। जैसे आपका सड़क कुट्टिम है तो रोड पेवमेंट है या क्या होता है और इसके टाइप्स कितने हैं उसके साथ इसको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, एक न्यूमेरिकल है कि सड़क पर एक सड़क है उस पर एक लदा हुआ कोई व्हीकल है, लोडेड व्हीकल है जो साढ़े चार सौ भार वाहन प्रतिदिन उस पर निकलते हैं। ठीक है, यदि जो सबग्रेड का सीबीआर का वैल्यू है वह पाँच परसेंट हो तो पेवमेंट की थिकनेस निकालनी है ग्राफिकल मेथड से। यहाँ आप इसको ध्यान रखिएगा कि ग्राफिकल मेथड से ही आपको निकालना है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चारों क्वेश्चन आप करिएगा और चारों क्वेश्चन आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भेज सकते हैं, आप हमें पर्सनल भी व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर आप उसकी pdf भेज सकते हैं। ठीक है, देखिए कभी भी किसी भी विधा में आप पढ़िए, किसी भी जगह इंजीनियरिंग कीजिए या कोई कोर्स कीजिए, जब तक आप अपने स्वतः अपने हाथ से नहीं लिखेंगे, अपने हाथ से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तब तक किसी भी अध्यापक के पढ़ाने से कुछ नहीं होता है। तो आपको स्वतः ज़रूर मेहनत करनी पड़ेगी, उसको बार-बार लिखना पड़ेगा, तभी वह चीज़ें आपको याद में आएंगी। यह ऐसे कोर्स हैं जिसमें एक एक पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण होता है कंपटीशन के लिए, कोई भी चीज़ कहीं से भी पूछी जा सकती है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। कुछ मैंने अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देने का भी एक नया ट्रेंड शुरू किया है, जिससे आपको ऑब्जेक्टिव पे भी कमांड रहे और थ्योरी पोर्शन पे भी कमांड रहे, क्योंकि हमारा में एम जो है वो सिर्फ diploma में आपको अच्छे नंबर दिलवाना या आपको पास करवाना नहीं है, आपको कंपटीशन के लायक भी तैयारी रखनी है, जिसके आपको धीरे धीरे थोड़े थोड़े, अगर आप ही सोचिए चार ऑब्जेक्टिव अगर हम पढ़ते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन तक पढ़ते हैं तो आपके कितने ऑब्जेक्टिव पर डे तैयार हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसको सोच के तैयार कीजिए। अभी जो diploma फर्स्ट ईयर में है वह तीन चार साल पढ़ेंगे, तो सोचिए उनके तीन साल पढ़ेंगे तो उनके कितनी तैयारी हो जाएगी। या जो बीटेक वाले इसको लेक्चर को देख रहे हैं, कई कई जगह होता है कि बीटेक में जो बच्चा आता है पढ़ाई करता है, उसको इंग्लिश में समझने में दिक्कत होती है प्रॉपर, तो वह हिंदी के वीडियो भी देखता है, तो उसकी भी तैयारी इस तरीके से होगी। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में भी मैंने लिखे हैं, उनके बारे में मैं बताता हूँ। तो पृष्ठलेपन सरफेस पेंटिंग में बिटुमिन के साथ प्रयुक्त महीन गिट्टी का माप कितना होता है? चौदह M M, four point seven five M M, बारह एम एम या सिक्स एम एम। इसमें से कौन सा है आप टिक करके बताइएगा। ठीक है, सब बेस की मोटाई लगभग कितनी होती है? बारह सेंटीमीटर, बारह एम एम, सोलह सेंटीमीटर, सत्रह एम एम। इसमें से सब बेस की मोटाई कितनी रखी जाती है? जो भी आप मेरे नोट्स पढ़ेंगे, मेरा वीडियो पूरा देखेंगे, आपको इन सब के जवाब मिलेंगे। मैदानी प्लेन क्षेत्र, प्लेन एरिया में मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स जो हैं उनका मिनिमम विड्थ कितनी होती है या न्यूनतम चौड़ाई कितनी होती है? साढ़े सात एम एम, साढ़े सात मीटर, बारह मीटर, उन्नीस मीटर, नौ मीटर। तो इसमें से कितनी चौड़ाई होगी इसके बारे में भी आपको बताना है।
भारतीय सड़कों में दो तली वाली बस, डबल डेकर बस के जैसे वाहनों की ऊंचाई कितनी ली जाती है अगर बस डबल डेकर है? इसके बारे में मैंने एक सस्पेंस छोड़ रखा है आपके लिए। तो डबल डेकर में कितनी चौड़, कितनी ऊंचाई ली जाती है यह भी आपको ध्यान में रखना है और आप पढ़ना भी है और इस पर टिक भी करना है, ठीक है। इन सभी के जो आंसर हैं वह मैं जब अगले वीडियो लेक्चर में आऊँगा तो आपके आंसर पहले बताऊँगा, है ना। जब भी क्वेश्चन दूंगा अगले वीडियो के तो इसके आंसर आपको बताऊंगा, ठीक है। ध्यान रखिए आप लोग जो जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखा करिए। कमेंट बॉक्स में पहले का क्या होगा, दो सेकंड का क्या होगा, तीसरे का, दूसरे का क्या होगा, है ना, तीसरे का क्या होगा, चौथे का क्या होगा, इस प्रकार से आप आंसर लिखा कीजिए। मैं सारे कमेंट बॉक्स पढ़ता हूँ और सभी के आंसर आप चेक करता हूँ। भले मैं अगर आपको, अ, रिप्लाई नहीं दे रहा हूँ तो इसका मतलब यह नहीं है कि मैंने आपका कमेंट नहीं देखा है, ठीक है। तो आप यह सोच के कमेंट कभी नहीं कीजिए, आप अपने क्वेश्चन पढ़िए और उसके बाद उनका जवाब दीजिए। और जब मैं अगला वीडियो डालूं तो अपने जो दिए हुए जवाब हैं उनको एक बार ज़रूर चेक कीजिए, क्या आप उस जगह पर सही थे या गलत थे, और अगर गलत थे तो अपना में सुधार कीजिए और pdf को या वीडियो को फिर से देखिए, फिर से पढ़िए। चलिए, आज का मोटिवेशनल कोटेशन है जो मैंने आज से देना शुरू किया है कि देखिए बहुत अच्छी बात लिखी हुई है कि लोगों में अगर आपको अपना जो परिचय है वो स्वयं देना पड़े तो आपकी जो सफलता है वह बहुत दूर है। कहने का मतलब है जहां आप खड़े होइए आपको लोग पहचानें, और यह तभी पॉसिबल है जब आप कुछ बनकर दिखाते हैं, कुछ बन जाते हैं तभी। जब आप सक्सेसफुल इंसान बनते हैं, मान लीजिए कोई टॉपर बनता है तो उसको सभी पहचानते हैं। तो इस तरीके से आपको अपना परिचय देना पड़े तो आपका जीवन में व्यर्थता है, है ना, आपकी कमी है, आपकी सक्सेसफुल बहुत दूर है, ठीक है। उम्मीद होगी कि आपको हमारा लेक्चर यह पसंद आया होगा, आपको पढ़ने में मज़ा आया होगा, चीज़ों को समझने में मज़ा आया होगा। मैंने एक स्टूडेंट की तरह कि जिस तरीके से स्टूडेंट को बेस से समझाने की कोशिश की है, एक अगर कहीं पर कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ा है जो ग्रामीण भाषा से रिलेटेड हैं या आपका इंजीनियरिंग से थोड़ा सा हटके हैं, जो नॉर्मल भाषा में बोलते हैं, तो उन शब्दों का भी मैंने चयन किया है, उनको उसके अनुरूप भी बताया है। आपको अच्छे से वीडियो करना ये काम है, आप कॉपी पेन लेके रखिए अपने पास, वीडियो जब चालू कीजिए तो आप आराम से उस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, जो भी समझ में आए उसको नोट कीजिए, जो ना समझ में आए उसको नोट कीजिए। अगर नहीं कहीं पर दिक्कत आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, पर्सनल मुझे टेलीग्राम पे या व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करें जिसका मैं जवाब दे सकूं। और अगर कहीं पर अगर सुधार की भी आवश्यकता है तो ज़रूर मेंशन करें।
जो लोग इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए मैं खासकर बता दूं, देखिए मैंने जो भी वर्ड हैं, जो टिपिकल वर्ड हैं, उनको इंग्लिश में लिख दिया है। आप यह वीडियो देखेंगे, मुझे जहाँ तक लगता है इसमें कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। ठीक है, thank you so much, thank, thanks for watching. Next video जल्दी ही अपलोड करूँगा। धन्यवाद।